नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल पर। और कैसे हैं आप सब भी? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। और आज है महाशिवरात्रि, तो मेरे तरफ से आप सभी को हैप्पी शिवरात्रि। और अभी जैसे कि सुबह से मैंने कोई ब्लॉग शूट नहीं की थी और कोई भी पूजा त्योहार के दिन में बहुत सारा काम रहता है सुबह से ही, तो मैं बिजी थी। उसके बाद अभी मैं मेरा मतलब नहाना धोना सारे काम हो गया है और अभी मैं मतलब तैयार हो होने के बाद मैं लास्ट में लगा रही हूँ अलता और बस मैं अलता लगा रही हूँ। और कोई भी पूजा वगैरह पूजा त्यौहार में <laughs> अलता लगाना बहुत ज़रूरी होता है। जो लोग मेकअप करते हैं वो लोग तो अच्छे से मेकअप मतलब अच्छे से तैयार हो लेते हैं, लेकिन मैं आप सभी को पता ही है मैं मेकअप नहीं करती हूँ। मुझे मतलब मेरे पास ना मेकअप का सामान है, ना मुझे मेकअप करना आता है और शायद मैंने कभी किया ही नहीं, इसलिए मेरा आदत भी नहीं है और मुझे आता भी नहीं है। तो जो भी हो <laughs> मुझे नहीं आता है तो फिर मैं नहीं करती हूँ। फिर मेरे पास ना कोई भी मेकअप का मतलब सामान कभी मैं लेती भी नहीं हूँ इसी वजह से। और अभी जो मेरे पास है मतलब बहुत सिंपल सा कोई भी क्रीम हो गया वो मैं लगा लेती हूँ और बस यही अलता। और काफ़ी दिनों से मैं नेल पेंट जो है नहीं लगाई थी, बहुत दिनों से रखा ही था, टाइम ही नहीं मिलता है। और समझ सकते हैं आप लोग <laughs> जब छोटा बच्चा रहता है तो नहीं हो पाता ये सब। तो फिर मैंने सोचा आज मुझे टाइम मिला है थोड़ा तो मैं लगा ही लेती हूँ, कम से कम इस बहाने तो लगा लूँगी, नहीं तो फिर रखा रखा ही सूख जाता है सारे मतलब नेल पेंट वगैरह। और उसके बाद मैं यहाँ पर सारे मेरा तैयारी तो हो गया था, बस मैं मंदिर को साफ़ नहीं की थी जहाँ पर मैं पूजा करती हूँ, और वो भी मुझे नहा धोने के बाद ही करना था आज। तो फिर सारे तैयारी करने के बाद मैं आ गई थी यहाँ पर, थोड़ा सा साफ़ सफाई कर दूँगी क्योंकि ये पेपर जो है पेपर देकर रखी थी, नहीं तो देखिए गंदा हो जाता कितना ज़्यादा। ये जो खिड़की है ये तो पूजा मतलब मंदिर वगैरह नहीं है, खिड़की है तो गंदा हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा, इसी वजह से पेपर में दे लेती हूँ और उसके बाद उसके ऊपर ही रखती हूँ। तो वो पेपर में चेंज कर देती हूँ क्योंकि अगरबत्ती का जो वो होता है ना वो गिरता है, फिर मतलब गंदा हो ही जाता है कुछ दिन बाद बाद, तो फिर चेंज कर देना। ऐसे तो चेंज उतना नहीं होता है, लेकिन कोई भी तीज त्यौहार में हो जाता है, सब टाइम निकाल कर ना हो ही जाता है। और यहाँ पर देखिए मेरे पास जो भोले बाबा का एक ही थोड़ा सा छोटा सा ही एक फ़ोटो है, ये आप सबको पता भी है अगर जानते हैं तो सिद्धार्थ के बर्थडे में सिद्धार्थ के मतलब मेरे मायके में ही कोई बच्चा गिफ्ट दिए से सिद्धार्थ को, और तो फिर ये यही मैं पूजा करती हूँ। मेरे पास ज़्यादा मूर्ति वगैरह भी नहीं है, इसी वजह से जो भी है एक्चुअली यहाँ पर ना जगह ही नहीं है और मैं अभी तक कोई मंदिर वगैरह नहीं ले पाई हूँ। बहुत मतलब कोशिश कर ही रही हूँ मतलब लेने का, तो अभी तक तो नहीं हो पाया है। बस जितना मतलब जितना जल्दी हो सके मैं लूँगी एक भगवान रखने का मंदिर छोटा सा। और।
तो फिर अपने मतलब अच्छा भी लगेगा, नहीं तो इस तरह नहीं अच्छा लगता। और ये जैसे कि अभी तो विंटर का टाइम था तो ये खिड़की नहीं खुलता है, इसलिए कोई दिक्कत नहीं होता है, लेकिन गर्मी में तो ये खिड़की भी खुलेगा तो पता नहीं, उससे पहले मुझे लेना पड़ेगा। और यहाँ पर देखिए मेरा पूजा हो गया था, नॉर्मल सा पूजा, और प्रसाद मैंने जो घर पर बनाई थी वहीं प्रसाद में चढ़ा देती हूँ। और नहीं मतलब मंदिर तो हर साल मैं जाती हूँ शिवरात्रि के टाइम, शिवरात्रि के दिन पूजा करने के लिए। आप सबको पता ही है, पिछले साल भी मैं जब दिल्ली में थी तो मंदिर गई थी और शिव मंदिर में पूजा करके मैं आई थी अच्छे से। लेकिन इस साल नहीं, कुछ कारण है जिस वजह से हम लोग को अभी इतना जल्दी मंदिर नहीं जाया जाएगा, तो इसी वजह से मंदिर नहीं जाती हूँ। घर में ही जो पूजा होता है, और हर साल मैं जैसे कि शिवरात्रि का व्रत जो है बहुत काफ़ी दिनों से ही करती हूँ, मतलब लगभग पाँच सात साल से ज़्यादा ही हो गया, शादी से पहले ही मैं करती थी और अभी मैं कर ही रही हूँ। और ये त्योहार तो करना ही मतलब होता है, अच्छा होता है। तो फिर
तो फ्रेंड्स आप सबको भी पता ही है आज शिवरात्रि है और आ, आप सभी को मेरे तरफ से हैप्पी शिवरात्रि। और अभी मेरा पूजा वगैरह सब कुछ हो गया, घर में ही मैं कर मतलब की इस बार। और देखती हूँ अगर शाम तक मैं सकूँगी तो फिर मंदिर जाऊँगी ऐसे ही सिद्धार्थ को लेकर, क्योंकि अभी सिद्धार्थ सोया हुआ है और मेरा पूजा वगैरह हो गया है। और अभी ना दो बज गया है और मेरा हो ही जाता है पूजा, जो भी मैं करती हूँ पूजा वगैरह तो मेरा काफ़ी ज़्यादा टाइम लग जाता है। और देखिए <laughs> मतलब पूजा तो पहले नहीं होता है, पहले जैसे कि सब घर के काम करना पड़ता है। देखिए फ्रेंड्स अभी जैसे कि मैंने प्रसाद ले लिया है और यहाँ से भी काफ़ी लोग गए थे पूजा मतलब पूजा करने के लिए मंदिर, तो उन्होंने फिर <laughs> मुझे प्रसाद भी दिए, ये देखिए तो उस टाइम ही दिए थे। और अभी मैं प्रसाद खा लूँगी और पानी वगैरह पीने के बाद, और कुछ नहीं आज मतलब यही फ्रूट वगैरह और पानी ये सब पीने के बाद जो है मैं रात को मतलब एक बार मंदिर जाऊंगी, अंदर तो नहीं जाऊंगी लेकिन बाहर से ही पूजा करके मैं आ जाऊंगी। और <clears throat> अभी सिद्धार्थ सोया सोया ही हुआ है और काफ़ी देर से सोया हुआ है, अब वो उठ जाएगा। तो चलिए मैं थोड़ी देर बाद मिलती हूँ आप सभी से।
और फ्रेंड्स ये मैं थोड़ी देर बाद मिल रही हूँ। और यहाँ पर देखिए मैं ना बहुत अच्छे से दही जमा कर रख मतलब दही जमने के लिए दी थी अगले दिन ही, और आज बहुत अच्छे से ये दही जो है जम गया था। तो दही का मैं अभी शरबत बना रही हूँ, दही चीनी और पानी का। तो ये ना व्रत के दिन अगर कोई भी फास्ट आप रखते हो तो फिर ये आराम से खा भी सकते हो और ये बहुत अच्छा लगता, मतलब अच्छा होता है, पेट भी ठंडा लगता है और बहुत ज़्यादा हेल्दी भी होता है। तो और इसे पीने से ना बिल्कुल भी मतलब <laughs> और प्यास भी नहीं लगता है जल्दी जल्दी। तो ये मैं पी लेती हूँ और मतलब बना के, और उसके बाद ही मुझे मतलब फिर ये दही का शरबत पीने के बाद बिल्कुल भी भूख नहीं लगता है, प्यास भी नहीं लगता है। और <laughs> मेरा तो इसी तरह करके पूरे दिन काट मतलब चला गया था। तो फ्रेंड्स फिर मैं नेक्स्ट दिन मिल रही हूँ, क्योंकि उस दिन ना मेरा और ब्लॉग मुझसे नहीं बना था और ये सुबह मेरा नहाना धोना सारे काम हो गया था, उसके बाद मैं दोपहर को खाना बना रही हूँ अभी। और ये देखिए सूटी में लाई थी और मैं सूटी फ़र्स्ट टाइम ही लाई हूँ और ये सूटी ना बहुत अच्छा है, जैसे कि एकदम जो चांस हो जाता है ना तो वो वाला उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता है जितना ये वाला लगता है। जब मतलब जब थोड़ा सॉफ्ट रहता है ना उसी टाइम। और यहाँ पर मैंने एक तरफ़ भा मतलब चावल रख दी हूँ कुकर पे, बन जाएगा। और और यहाँ पर देखिए तेल में जो है ये पाँच फोड़न डाली हूँ, प्याज नहीं डाल रही हूँ फ्रेंड्स। और ये देखिए सूटी, आलू, टमाटर मैं सारी चीज़ को काट के धो के मतलब काट ली हूँ। और यहाँ पर कोई भी मतलब उबला कर मैं बना नहीं रही हूँ, बहुत मतलब उबला कर भी बनाते हैं, उबाल के, आलू उबाल के और सूटी अलग से भून के, तो वो भी अच्छा लगता है। लेकिन ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है जो मतलब ऐसे ही बनाते हैं भून के। तो ये देखिए भुनाते भुनाते ना बिल्कुल भी पक जाएगा और कितना अच्छा भी मतलब टमाटर, आलू, सूटी सब कुछ पक जाएगा। और इसे दूसरा <laughs> में क्या बोलते हैं फ्रेंड्स नहीं पता है मुझे, तो अलग जगह अलग अलग नाम होगा, लेकिन हम लोग इधर सूटी बोलते हैं। और यहाँ पर देखिए बस मैं नमक और हल्दी देकर इसे भून भून के ना पका लूँगी, मतलब ढक ढक के भूनूँगी तो ये पक जाएगा। उसके बाद मैं, मैं मतलब मसाला भी बना लूँगी। तो इससे मैं कोई मतलब ज़्यादा भी मसाला नहीं डालूँगी, जो नॉर्मल मसाला होता है वो डालना है। और मैं इसमें थोड़ा सा सरसों डाली थी इसमें जो पिस गया है। तो फिर ये सारे जो है देखिए अभी ना ये अच्छे से मतलब पाक ही रहा है। और जैसे कि इसका पानी सूख जाएगा ना तो फिर बहुत मतलब पानी सूख जाएगा, उसके बाद ही मैं इसमें मसाला डाल के फिर अच्छे से भून लूँगी और ये सब्ज़ी बन जाएगा। देखिए देखने में भी कितना ज़्यादा यमी लगता है और मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। लेकिन ये सब सब्ज़ी जो सूटी वगैरह होता है ना फ्रेंड्स, ये सीज़न में ही मिलता है और एक दो बार ही हो पाता है शायद, और फिर नहीं मिलता। मतलब शायद एक महीना डेढ़ महीना तक ही बाज़ार में बिकता है, उसके बाद फिर गायब हो जाता है फ्रेंड्स, और खाने के लिए फिर एक साल इंतज़ार करना पड़ता है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए अच्छे से सूटी जो है भुना गया था और तो फिर मैंने डाल दिया है यहाँ पर मसाला जो मैं पीस कर रखी थी। और फिर मैं मसाला जो अच्छे से भून भून गया था तो फिर <laughs> मैंने पानी यहाँ पर डाल दी थी और देखिए पक गया है ये मेरा सब्जी जो है। मैं दाल वगैरह कुछ नहीं बनाई हूँ तो इसी का ग्रेवी से मतलब चावल खाऊंगी, तो थोड़ा ग्रेवी में रखी हूँ और बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता था फ्रेंड्स, मतलब लगा था, बहुत अच्छा लगा था मुझे। और इस तरह का तो चलिए फ्रेंड्स इस वीडियो को मैं यहीं पे एंड करती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सभी को अच्छा लगा, तो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और जिन्होंने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।